तो चलिए, स्वागत है सभी सेविका बहनों का poshan tracker App की एक और नई वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कुछ सेविका बहनों के द्वारा कमेंट में पूछा जाता है कि जो बच्चों की category है, जैसे कि जीरो माह से छः माह या छः माह से तीन वर्ष या तीन वर्ष से लेकर छः वर्ष, जितने भी बच्चों की category है उसमें अगर कोई भी बच्चा जो है वो छः माह पूर्ण कर लेता है तो वो जैसे कि यहाँ पे छः माह से तीन साल वाले category में नहीं जा पाता है, या फिर जो बच्चा तीन वर्ष पूर्ण हो जाता है वो तीन से छः वर्ष वाली category में नहीं जाता है। तो इसके लिए हमें क्या करना होता है और कैसे हम लोग देख सकते हैं कि कौन सा बच्चा किस category में गया हुआ है या नहीं गया हुआ है, इसके लिए एक ऑप्शन दिया गया है जिसमें आप लोग उसको देख सकते हैं कि कौन सा बच्चा किस category में गया हुआ है। ठीक है, तो इसी के बारे में आपको इस वीडियो में कम्प्लीटली जानकारी बताने वाले हैं। तो आप सभी सेविका बहनें इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। ठीक है, तो, तो देखिए यहाँ पे एक सिस्टम के अनुसार ये जो category है वो यहाँ पे वो ट्रांसफ़र होने का काम करती है। जैसे ही कोई बच्चा छः माह पूर्ण कर लेता है तो आपको इसमें कुछ करना नहीं होता है, ये ऑटोमेटिक ही एक सिस्टम के माध्यम से यहाँ से यहाँ वो बच्चा ट्रांसफ़र हो जाता है और यहाँ से यहाँ वो बच्चा ट्रांसफ़र हो जाता है और जो भी बच्चे का उम्र छः वर्ष हो जाता है वो ऑटोमेटिक ही poshan tracker App से डिलीट हो जाता है। ठीक है, इसके लिए आपको आ, कुछ करना नहीं होता है। और अगर हमें देखना है कि कौन सा बच्चा किस category में गया हुआ है या नहीं गया हुआ है तो उसके लिए एक ऑप्शन दिया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं एक नोटिफिकेशन बार का ऑप्शन होता है, जहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो कोई भी नोटिफिकेशन होगा तो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ पे हम क्लिक करते हैं, जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख पाएंगे कि Virat Kumar has been moved from zero to six month category to six month to three years category. यानी कि जो विराट कुमार बच्चा है जो जीरो से छः माह वाले category में था वो अब यहाँ से ट्रांसफ़र होकर कहाँ चला गया है, छः माह से तीन साल वाले category में चला गया है। तो देख सकते हैं इसी प्रकार से आप लोगों को यहाँ पे जो नोटिफिकेशन बार का ऑप्शन है इसमें दर्शा दिया जाता है। कोई भी लाभार्थी होगा या कोई भी बच्चा होगा जो इधर से उधर ट्रांसफ़र होगा उसका नोटिफिकेशन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो आप यहाँ से इजीली समझ सकते हैं कि कौन सा बच्चा ट्रांसफ़र हुआ है या नहीं हुआ है। कई बार होता क्या है कि कभी-कभी ये यहाँ पे ऑप्शन नहीं देखने को मिलता है तो वो सर्वर के इशू के कारण आपको यहाँ पे नहीं दिखाया जाता है। तो इस प्रकार से ये सिस्टम आप लोगों का काम करता है कि कोई भी बच्चा को कैसे यहाँ पे ट्रांसफ़र किया जाता है। आपको इसमें कुछ करना नहीं होता है, सिंपली आपको सिर्फ रजिस्ट्रेशन करके छोड़ देना होता है। बाकी काम poshan tracker App का जो सिस्टम है उस पर काम करता है। तो I hope आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दीजिएगा। यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अपना छोटा भाई समझ के आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि poshan tracker App से रिगार्डिंग कोई भी इन्फॉर्मेशन हो तो आपको सबसे पहले मिल जाए। तो आप सभी का हमारे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।